हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। इस समय पड़ रही है गर्मी और गर्मियों में स्किन की अच्छे से केयर करनी चाहिए, क्योंकि गर्मियों में ना स्किन बहुत ज्यादा ऑयली, चिपचिपी चिपचिपी सी रहती है, जिससे फेस पे ब्लैकनेस सी बहुत आ जाती है। काफी लोगों के आप देखोगे ना माउथ के चारों तरफ ब्लैक सा, ग्रे सा हो जाता है, यहाँ पर हो जाता है, इधर की तरफ हो जाता है। ये सब हो जाता है टैनिंग के कारण, गर्मी के कारण। तो आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बता रही हूँ जिससे अगर आप यूज करते हो ना तो आपकी जो कालापन है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। साथ में आपको जो ब्लैक हेड व्हाइट हेड्स की प्रॉब्लम है, आपका चेहरा बहुत ज्यादा डल डल सा लग रहा है, चेहरे पे रौनक नहीं है, कलर डाउन डाउन सा लग रहा है, तो ये सारी प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएंगी। तो जो आज मैं आपको बता रही हूँ ये आपकी किचन में ही मिल जाएगा। सिर्फ इकलौती एक ऐसी चीज है, अगर आप उसको यूज करते हो तो 100% गारंटी है आपका जो चेहरे पे कालापन है वो चला जाएगा, कलर फेयर होने लगेगा, जो अनइवन स्किन है वो इवन हो जाएगी। और इसको ना किसी भी टाइम कर सकते हो, अगर आपके पास जब टाइम हो तब आप कर सकते हो, और हर एज के लोग इसको यूज कर सकते हैं। मैं बात कर रही हूँ दही की। ये मैंने दही लिया है। दही आपको पता है स्किन को बहुत ज्यादा फायदा करता है। दही में नेचुरल ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है जो आपकी स्किन को नेचुरली ब्लीच कर देती है। अगर आप केमिकल वाली ब्लीच आपको नहीं सूट करती तो दही बहुत ज्यादा स्किन को फायदा करती है। जब आप डेली दही को यूज करते हो तो आपकी स्किन इवन टोन होने लगती है, कलर फेयर होने लगता है। ब्लीच का काम यही होता है कि आपके कलर को फेयर कर देती है, लेकिन वो केमिकल तौर पे करती है, लेकिन ये दही जो है आपका नेचुरल वे में आपके कलर को फेयर करता है। तो हमको लेना है दही। दही घर का हो तो ज्यादा बेस्ट है, तो ये मैंने घर का ही दही लिया है। गर्मी का सीजन है, आप आराम से घर में दही जमा सकते हो। तो हम दही लेंगे और इसमें दूसरी चीज जो मुझको मिलानी है वो मैं आपको बताती हूँ। दूसरी चीज मैंने ली है चावल का आटा। चावल आपके घर में जो भी है आप उसका आटा पी सकते हो, बस आपको ग्राइंडर में चला लेना है और इस तरह से आपको महीन सा आटा इसका इस तरह से बना लेना है। चावल आपके पास जो भी आप बनाते हो, घर में जो भी खाते हो, आप वही चावल पीस सकते हो। फटाफट पिस जाता है, ग्राइंडर में आप डालेंगे पिस जाएगा। और अगर आपको लग रहा है थोड़ा सा मोटा है तो आप उसको छान लो, बाकी जो मोटा हिस्सा है आप फुल बॉडी में स्क्रबिंग कर सकते हो। चावल का आटा स्किन की इलास्टिसिटी को बढ़ाता है, यानी अगर आपके फाइन लाइन्स रिंकल्स की प्रॉब्लम है तो चावल का जो आटा है ये दूर करता है, यानी आपके स्किन को टाइटन करता है, ब्राइट करता है। तो चावल के भी गाइस बहुत ज्यादा फायदे हैं। तो हम इसको कैसे यूज करेंगे दोनों को अब मैं बताती हूँ। तो इसको किसी भी टाइम यूज कर सकते हो, अगर आपके पास दिन में जब भी टाइम है आप इस चीज को यूज कर सकते हो। दिन में आप एक या दो बार यूज कर सकते हो। अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा खराब हो रही है तो आप दिन में दो बार भी यूज कर सकते हो। आप एक बार बना के भी रख सकते हो, खराब आपका नहीं होगा, दो तीन दिन आराम से चल जाएगा। तो हम लेंगे एक चम्मच दही, आप हाथ में भी ले सकते हो, कटोरी में भी बना करके रख सकते हो। तो इस तरह से हम ले लेंगे एक चम्मच दही या आधा चम्मच ऐसे ही ले लेंगे, इतना दही ले लेंगे। और इसमें हम डाल लेंगे थोड़ा सा चुटकी भर चावल का आटा इस तरह से।
अगर आपके चेहरे पर ब्लैक एंड व्हाइट की प्रॉब्लम है तब भी ये चावल का आटा दूर करता है, स्किन को क्लियर करता है, कलर को काफ़ी ज़्यादा फेयर करता है। तो दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहो तो कटोरी में भी कर सकते हो, मैंने आपको इसी तरह से दिखाया है क्योंकि मैं जो है अक्सर ऐसे ही बना लेती हूँ।
तो जो माउथ के चारों तरफ का एरिया है काला है, वहाँ पर इसको इस तरह से लगा लेंगे। आप चाहो तो पूरे फेस पे लगा लो, पूरे फेस पे ही मैं इसको लगा लेती हूँ। इससे स्किन बहुत ज़्यादा क्लीन हो जाती है। आपको किसी भी फेस वॉश की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको कोई क्रीम की ज़रूरत है। ये आपकी टैनिंग को रिमूव करता है, मतलब स्किन में गजब का फ़ायदा करता है। दोनों चीज़ें हैं ना, दही और चावल का आटा, दोनों ही स्किन को बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदा करते हैं। दही के तो कितने गुणगान गाए जाएँ उतने ही चावल के गुण गाए जाएँ। चावल जो है मतलब जो अगर आपके fine lines wrinkles anti ageing का भी काम करता है, फाइन लाइंस रिंकल्स की प्रॉब्लम है उनको दूर करता है, स्किन की इलास्टिसिटी को बढ़ाता है, जिससे स्किन जो है आपकी टाइट हो जाती है। जब आपकी स्किन टाइट होगी तो ब्राइट भी हो जाएगी। तो इसको लगा करके छोड़ देंगे, इसको कम से कम दस दस मिनट तक लगा रहने देंगे। उसके बाद ना ये हल्का हल्का सा जब सूखने लगेगा, देखो हल्का हल्का सा सूख गया, अब ये करीब करीब काफ़ी सूख गया, तो आप क्या करना, आप अपने हाथों को गीला कर लेना। चाहो तो आप रोज़ वाटर भी ले सकते हो, और अगर आपको और अच्छे रिजल्ट चाहिए तो आप अपने हाथ में थोड़ा सा दूध लेकर के, कच्चा दूध लेकर के आप इस तरह से मसाज करो। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तब आप ना नींबू का रस से भी हल्का नींबू का रस हाथ में ले लो, दो चार बूंदें, और उससे भी आप इस तरह से हल्के हल्के हाथों से मसाज करो। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी ले रही हूँ कि आपको दो दिन में ही इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। बहुत स्किन स्मूथ, क्लीन, क्लियर हो जाती है। पुराने से पुराने दाग धब्बे चले जाते हैं। स्किन का जो कालापन है वो तो बहुत जल्दी चला जाएगा। बस इसको करने के बाद आपको इस तरह से क्लीन कर लेना है। आप चाहो तो दिन में एक बार कर लो, चाहो तो दो बार कर लो, अगर आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। आप देखोगे आपको काफ़ी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क दिखेगा। बहुत इजी भी है, आपकी किचन में ही मिल जाता है। तो दही घर का ही लीजिएगा, चावल का आटा पीस के रख लीजिए, चावल को जो है पीस लीजिए, बहुत काम आता है चावल है, और आपको ज़्यादा रोज़ रोज़ पीसने की ज़रूरत भी नहीं है। तो मैं तो अपने चैनल पे इसी तरह से चीज़ें बताती हूँ कि ज़्यादा आपको तिड़िम झाम करने की ज़रूरत ना हो, क्योंकि रोज़ रोज़ चावल पीसना भिगोना बड़ा मुश्किल है। एक बार पीस के रख लो, थोड़ा सा दही ले लो हाथ में, मैं तो इसी तरह से करती हूँ। एक चम्मच दही लिया और थोड़ा सा चावल का आटा लिया, जब तक वॉशरूम में रहती हूँ तब तक लगा रहने देती हूँ, जब तक कपड़े वपड़े धोती हूँ उसके बाद हल्की सी मसाज करके क्लीन कर देती हूँ। मेरी स्किन आप देख सकते हो, मेरी स्किन काफ़ी ज़्यादा <laughs> क्लीन है, कोई दाग धब्बे इसीलिए नहीं है। तो मैं अक्सर यही चीज़ें यूज़ करती हूँ, जो आप यूज़ करती हूँ वो आपके साथ शेयर करती हूँ। इससे काफ़ी ज़्यादा चमक आती है। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हो, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप इसी तरह से यूज़ कर सकते हो। इसके यूज़ करने के बाद इसके रिजल्ट मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। आपके सामने है, लाइव रिजल्ट है, मैंने कुछ भी नहीं लगाया है, बस फेस को क्लीन किया है, स्किन बहुत सॉफ्ट लग रही है। तो इसको ज़रूर यूज़ करिएगा और इसके जो है रिज़ल्ट मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और हाँ, अगर अभी तक आपने मुझको इंस्टा पे नहीं फॉलो किया है तो प्लीज़ मुझको इंस्टा पे भी फॉलो कर लीजिए। मिलती है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।